Hello Friends, Welcome back to my channel, अर्ने श्रया, आज हम बनाएंगे मेथी पराथा और मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक सीक्रेट इंक्रेडियन जिसे यूज करने से आपके मेथी पराथा बनेंगे, बहुत ही खसता बिलकुल मार्केट के जैसे और खाने में बहुत तेस्टी, तो चलिए मेथी पराथा बनाना शुरू करते हैं, इसमें लिए हम लेंगे धाई कप गेहों का आटा, और इसमें डालेंगे 1.5 कप कटी हुई मेथी, 1.4 कप दही, 2.5 गी, 1.5 नमक, आधी चमच गरम मसाला, 1.5 धनिया पाउडर, 1.4 चमच खल्दी पाउडर, 1.4 चमच रेड शिरी पाउडर और सीक्रिट इंग्रीडियन्ट, 1.4 कप कॉन स्टार्ट, इसमें हमने लिए हैं कॉन स्टार्ट, जिससे पराथा बहुत ही क्रिस्पी बनता है, इन सभी इंग्रीडियन्स को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे, फिर गुन-गुना पानी यूज करते हुए, थोड़ा और उसके बाद में इस पर थोड़ा सा ओईल लगाएंगे, ओईल लगाकर इसको धख करके आदे खंटे के लिए रख देंगे, आदे खंटे बार इसको एक मिनिट और नीज कर देंगे, फिर जितना बड़ा पराथा बनाना है, उसी हिसाब से हम इसकी लोई तोड़ेंगे, और बॉल बना करके सूखा अटा यूज करके इसको पतली रोटी की तरह से बेल लेंगे, रोटी बल गई है, इस पर हमने एक चमच घी लगाया है, बहुत अच्छी तरह से घी लगाएंगे, उसको अच्छी से पैला लेंगे, फिर इसे एक साइट से फोल्ड करेंगे, प्ल अब जो प्लेट्स बन गई है, तो इसे एक सार से लपेते हुए, एंड को सेंटर से मिला करके एक लोई तयार कर लेंगे, और इसे भी सूखा अटा लगा करके बेल लेंगे, तवा हमने पहली गरम होने लग दिया था, तवा गरम हो गया है, इस पर हमने पराठा डाला, जब दूसरे साइट से भी सिख जाएगा, तब इसको फिर पलट लेंगे, और इस पर तोनों तरफ घी लगाते हुए, इसे दबाते हुए अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक सेखेंगे, घी की जगे आप ऑईल भी यूज़ कर सकते हैं, इसे अच्छी तरह से जे वीडियो पसंद आये हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने फ्रेंट्स एंड फामिली में शेयर करें